मुंबई लोकल में बड़ी साजिस, रेलवे ट्रेक पर रखा ड्रम, मोटर मेन की सतर्कता से टला हाथ सा मुंबई लोकल ट्रेन में एक बड़ी दुरघटना की साजिस टल गई है छत्रपती सिवाजी महराज टर्मिनस और भाईखला रेलवे स्टेशन के बीच रेलवे ट्रेक पर किसी ने सरारत से एक पत्थरों से भरा ड्रम रख दिया था लेकिन मोटर मेन असोक कुमार सर्मा की सूजबूज और सतर्कता की वज़े से एक बड़ा हाथ सा होते होते रहे गया मोटर मैन ने तुरंती मर्जंसी ब्रेक लगाया और उतर कर बाकी यात्रियों की मदद से ड्रम को रेलवे ट्रैक से हटाया इसकी बाद ये ट्रेन कल्यान की तरह प्रवाना हो गई ये मुंबई लोकल ट्रेन CSMTC खोपोली की तरह जाती होई फास्ट लोकल थी रेलवे इंजिनियरों द्वारा इस तरह की ड्रम का इस्तमाल अपने कामों के लिए किया जाता है लेकिन ये ड्रम रेलवे ट्रैक पर कैसे पहुचा इसकी जाच सुरू है पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है मुंबई लोकल ट्रेन के जिस रेल्वे ट्रेक पर ये ड्रम मिला है वो बद्ध रेल्वे के अधिकार छेत्र में आता है CSMT और सेंड हर्ष रोट से भाईखला स्टेशन के वीच ट्रेक पर ये ड्रम रखा हुआ था ड्रम में पत्थर और गिटिया भरी हुई थी मोटर में की सतर्कता की वज़े से खोपोली जाने वाले यात्रियों की जाने बज गई रेल्वे पुलिस ने अंजान व्यक्तिय खिलाब की इस दर्च कर लिया है पुलिस टीम के अलावा रेल्वे अधिकारियों की ओर से इस घटना को लेकर जास सुरू है